दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग संख्याओं का घनमूल निकालना सीखेंगे, ठीक है। तो आपको ऐसे ही संख्याएं दे दिया जाएगा और आपसे कहा जाएगा कि निम्न संख्याओं के घनमूल ज्ञात कीजिए। तो घनमूल निकालने से पहले हम लोग कुछ बेसिक समझ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिक में हम ये जान लेते हैं कि अभाज्य संख्याएं क्या होती है, क्योंकि इसी का यूज उसमें होगा। तो अभाज्य संख्याओं को english में बोला जाता है प्राइम नंबर्स। अब देखिए अभाज्य संख्या क्या होता है, ऐसी संख्या जो किसी से नहीं कटती उसे हम लोग अभाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है। तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होता है, यानी दो ही से शुरू होता है अभाज्य संख्या। तीन भी अभाज्य संख्या होता है, पाँच भी अभाज्य संख्या है, सात भी, यानी ये सभी अभाज्य संख्याएं हैं। तो आपको कम से कम पाँच या छः अभाज्य संख्या याद होना चाहिए शुरू से इसी क्रम में, ठीक है ना। चलिए अब हम जान लेते हैं कि घनमूल क्या होता है। तो देखिए घनमूल एक संख्या को ही घनमूल कहते हैं, ठीक है, यानी कि घनमूल भी एक संख्या ही होता है। लेकिन कौन सी संख्या होती है घनमूल? तो देखिए जैसे मान लीजिए यहाँ पे अगर आपसे कोई पूछे कि आठ का घनमूल बताइए क्या होगा, तो आप ऐसी संख्या खोजेंगे कि अगर उसका हम तीन बार आपस में गुणा करें तो आठ ही आ जाए, तो वही संख्या घनमूल होगा। जैसे यहाँ पे देखिए मैंने एक संख्या लिखा है दो, अगर हम दो का आपस में तीन बार गुणा कर दें तो कितना आएगा, आठ ही आएगा। इसका मतलब आठ का घनमूल हो गया दो, ठीक है, यानी कि घनमूल छोटा ही संख्या होगा। देखिए आठ से छोटा ये संख्या है। वैसे ही अगर आपसे कोई पूछे कि चौंसठ का घनमूल बता दीजिए, तो आप ऐसी संख्या खोजिए कि उसी का अगर हम तीन बार आपस में गुणा करें तो चौंसठ आ जाए, तो वो संख्या चार होगा, ठीक है ना। कैसे, चार और चार का अगर हम तीन बार गुणा करें तो कितना आ जाएगा, तो चौंसठ आ जाएगा। देखिए चार चौक को सोलह और सोलह चौक के चौंसठ, इसका मतलब क्या हुआ कि चौंसठ का घनमूल क्या हो गया, चार हो गया। तो ये तो छोटी संख्या है तो हम लोग अंदाजे बता ले रहे हैं, लेकिन अगर बड़ा संख्या होगा तो उसको उसका हम लोग घनमूल कैसे निकालेंगे, वही हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि देखिए घनमूल निकालने के लिए दो विधि होता है। पहला भाग विधि से हम लोग घनमूल निकाल सकते हैं, दूसरा अभाज्य गुणनखंड विधि से घनमूल निकाल सकते हैं, ठीक है। इस दूसरे विधि को हम लोग गुणनखंड विधि भी केवल बोल सकते हैं और अधिकतर बोला भी जाता है। और हम लोग इस वीडियो में इसी दूसरे विधि से ही घनमूल निकालना सीखेंगे। तो चलिए अब हम लोग घनमूल निकालते हैं और लास्ट में मैं आपको एक सवाल भी दूंगा, तो आप लोग उसको ज़रूर हल करिएगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे दो सौ सोलह का घनमूल निकालना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे दो सौ सोलह लिख लेते हैं। तो सबसे पहले दो सौ सोलह का हम लोग यहाँ पे अभाज्य गुणनखंड करेंगे, कुछ इस तरह से, ठीक है ना, इस तरह से अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो इसको हमें किसी से काटना है, जो मैंने अभी आपको पीछे अभाज्य संख्याएं बताया, केवल आपको अभाज्य संख्याओं से ही इसको काटना रहता है। तो अभाज्य संख्या दो, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात, एकदम क्रम से ऐसे ही लिखिएगा, फिर ऐसे ही ग्यारह हो गया, ऐसे आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम दो से इसको काटेंगे, तो दो से कट जाता है ना, तो काट देते हैं इसको।
तो दो से काटिए, दो एकम दो हो गया। अब एक में दो से भाग नहीं जाएगा तो हमें ये दोनों ही लेना पड़ेगा, यानी कि एक जीरो बढ़ेगा, दो आठ सोलह, यानी कि यहाँ पे हमें भाग ही करना पड़ता है, ठीक है। फिर से दो से कट जाएगा तो दो से काटिए तो दो पाँच दस, दो चौक आठ, फिर से दो से कट जाएगा तो ये हो जाएगा दो दूना चार और चार एक पाँच होता है, तो यहाँ चौदह हो गया, तो दो सात चौदह। अब दो से नहीं कटेगा तो हम क्या करेंगे, तीन से काटेंगे। हालांकि ये सत्ताईस नौ से भी कट जाता है, लेकिन हमें केवल इन्हीं सबसे काटना है, ठीक है। तो दो के बाद तीन आता है तो तीन से काटेंगे तो तीन नौ सत्ताईस, फिर तीन से कटेगा, तीन तिरिका नौ, और ये हो जाएगा तीन एकम तीन। इसके बाद अब हम लोग क्या करेंगे, ये इसका घनमूल निकालना था ना, तो इसको हम लोग लिखेंगे दो सौ सोलह, फिर बराबर लगा देंगे। अब इन्हीं सभी संख्याओं को लिख लेते हैं, लेकिन गुणा लगाते जाएंगे, दो गुणा दो गुणा दो, तीन बार दो है और तीन बार तीन भी है, इस तरह लिख लेंगे, ठीक है। अब जब घनमूल आपको निकालना रहेगा तो देखेंगे एक ही संख्या अगर तीन बार आया है तो तीनों पे लकीर लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पे एक ही संख्या दो तीन बार आया है तो तीनों पे लकीर लगा दीजिए। यहाँ पे एक ही संख्या तीन, तीन बार आया है तो लकीर लगा दीजिए। यानी कि घनमूल निकालते समय हम तीन तीन संख्याओं पर लकीर लगाते हैं, लेकिन वर्गमूल निकालते समय हम दो दो संख्याओं पर लगाते हैं यही, ठीक है। तो इतना कर लेने के बाद देखिए जब भी हम लोग घनमूल निकालेंगे तो इतना तो सभी में करना होगा। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, तो देखिए ध्यान से समझिएगा। तो घनमूल का ये निशान होता है, ये चिन्ह होता है घनमूल का, यहाँ पे छोटा सा तीन रहेगा तो ये घनमूल का चिन्ह होता है, वर्गमूल का चिन्ह ये होता है, ठीक है ना। तो घनमूल में यहाँ पे छोटा सा तीन जरूर रहेगा। तो हमें दो सौ सोलह का घनमूल निकालना है तो दो सौ सोलह लिखेंगे और यहाँ पे इस तरह लगा देंगे, यहाँ पे छोटा सा तीन लिखेंगे। समझिए कि ये लिखा है दो सौ सोलह का घनमूल, तो दो सौ सोलह का घनमूल ही तो बताना है, तो इतना लिख लेंगे। अब यहाँ पे इन तीनों में से केवल एक दो ले लीजिए, इन तीनों तीन में से केवल एक तीन ले लीजिए। अब इनका गुणा करेंगे दो तीन छः, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। यानी कि दो सौ सोलह का घनमूल छः हो गया। छः का अगर हम तीन बार आपस में गुणा करें तो दो सौ सोलह ही आएगा। तो इस तरीके से हम लोग घनमूल निकालते हैं। तो चलिए अब हम लोग इस दूसरे वाले क्वेश्चन को हल करते हैं। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन है ये है आपका सत्रह सौ अट्ठाईस, आपको इसका घनमूल निकालना है, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले इसका हम लोग अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं सत्रह सौ अट्ठाईस का, ठीक है ना। इसको किससे किससे काटेंगे, दो से काट सकते हैं, तीन से, पाँच से, सात से, ऐसे आगे। तो सबसे पहले दो से कट जाएगा तो दो से काटिए, तो दो से इसमें भाग ही लगाना रहता है, तो भाग लगाइए, दो आठे सोलह, आठ बार जाएगा, दो नौ अट्ठारह, नौ बार में अधिक हो जाएगा। तो यहाँ पे दो आठे सोलह हो गया, सोलह एक सत्रह होता है, एक अधिक है, तो ये अब दोनों ले लीजिए बारह, तो दो छः बारह कट गया। फिर अगला लीजिए दो चौक आठ, फिर दो से कटेगा तो काटिए, दो चौक आठ, दो तीन छः, दो दूना चार, फिर दो से कटेगा, दो दूनी चार, दो एकम दो, यहाँ पे तीन है तो एक अधिक है तो ये बारह हो गया, दो छः बारह, फिर दो से कटेगा, दो से काटिए, दो एकम दो हो गया। अब यहाँ पे एक में भाग नहीं जाएगा तो हम दोनों लेने, दोनों लेंगे। जब दोनों लेंगे तो एक जीरो बढ़ाना पड़ेगा, तो दो आठ सोलह, फिर दो से कटेगा तो ये हो जाएगा दो पाँच दस, दो चौक आठ, अभी भी दो से कटेगा तो देखिए दो दूना चार और चार एक पाँच होता है, चौदह हो गया, तो दो सात चौदह, ठीक है ना। अब दो के बाद अब ये दो से नहीं कटेगा तो किससे काटेंगे, तीन से काटेंगे। हालांकि ये नौ से भी कट जाएगा, लेकिन हमें इन्हीं में से काटना है, नौ इसमें कहीं नहीं है, ठीक ना, नौ अभाज्य संख्या नहीं है, ठीक है। तो इसको तीन से काटिए तो ये हो जाएगा तीन नौ सत्ताईस, फिर तीन से कटेगा तीन तरीका नौ, फिर तीन से कटेगा तीन कम तीन। इतना कर लेने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसी सत्रह सौ अट्ठाईस का घनमूल निकालना है ना, तो ये लिखिए सत्रह सौ अट्ठाईस, फिर यहाँ पे बराबर लगा दीजिए। अब मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको ये करना नहीं आता होगा तो मैंने इस पर एक वीडियो बना दिया है, उसका लिंक मैं यहाँ पे ऊपर दे दूँगा, आप चाहें तो देख के सीख सकते हैं, ठीक है। तो इतना लिखने के बाद हम क्या करेंगे, इन्हीं सभी संख्याओं को लिखेंगे और गुणा लगाते चले जाएंगे। तो एक दो तीन चार पाँच छः बार दो है तो छः बार दो लिखिए, एक दो तीन चार पाँच छः, बीच में गुणा लगा दीजिए। तीन तीन बार है तो इसको भी लिखिए एक दो तीन। अब क्या करेंगे, घनमूल निकालना है तो हम तीन तीन संख्याओं पर लकीर लगाएंगे। तो ये तीनों संख्या एक ही है तो लकीर लगा दिया, ये भी तीनों संख्या एक ही है तो लकीर लगा दिया यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। अब क्या करेंगे, सत्रह सौ अट्ठाईस लिखेंगे, इसको हम यहाँ पे रूट लगा देंगे, यहाँ पे छोटा सा तीन रहेगा। अब देखिए ये तीनों में से एक दो ले लीजिए, इन तीनों दो में से एक दो ले लीजिए, इसमें से एक तीन ले लीजिए, गुणा करिए, दो दूना चार, चार तीन बारह, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि सत्रह सौ अट्ठाईस का घनमूल बारह हो गया। तो चलिए अब मैं आपको सवाल देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे एक संख्या है सात सौ उनतीस, ठीक है। आपको इसका घनमूल निकाल करके कमेंट में ज़रूर बताना है, तभी तो मुझे पता चलेगा कि आपको समझ आ गया है।